अपड़ा न्याला के परिसर्म खड़े हैं और आप हमने आपको आज एक विशय पर हमने सोध किया यानि हमने इसके रिशर्ट किया कि आपको बेरजगारों पर आपको भारा सरकार या बिहार सरकार की क्या आपको बेरजगारों को जितने जो लड़कें है या लड़किया उस सब्सक्राइब बाचीत किया फिर यहां हम यहां बैंक में गए हमने आपको आनन फानन में अपने पड़्चे नहीं देते हुए मैंने बैंक वालों से बात किया आप ताजूप करेंगे जब मैंने जब उद्योग विभाग से जब लिष्ट मांगा कि कितने लोगों को अब त पीमजीटी कौन कौन या बितने आपको के थुरू आपको नई वोकों को विरजगारों कर दिया जाएगा आप सीधा चलते हैं आपके इस बिंदों पर एक हमारा सामने एक नई खण हैं जो वोक हैं और आपको आप बता सकते हैं कि जो परधानमंति जो योजना नों ने जो यह जाएगा वह जाएगा यहांपर कुछ नहीं होता बैंक वाले फिर जा तो बैंक में जाते वक्त चपल खिया जाता है मैंने बैंक का चकर लगाते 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 और उसके वह सब गुस की माहिं करते हैं कि आप लोग यह की बहुत कुछ बोलते हैं वो लोग लेकिन पता चला कि यहां से पारित करके दिया था वेखादा इंटरिव्यू ले करके तो उसके बैंक को लोन देने में क्या अपती होता उसमें बैंक मैंगेजर लोग इसके लिए पैसा के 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 लिए बैंक मैंगेजर यह सब कु रियल्टी हमने जो बैंक के बीतर गाए हमने पता किया तो बैंक के बीतर एक पद होता आपको छेतरी अप साखा परबंदक और आपको ये परबंदक साखा परबंदक आप ताजूप करेंगे कि दोनों के बीच में इतनी आपको तालमेल बैठा रहता आपको कि जब तक आपक उनका लोन मिलता है लेकिन जो सब्जक्ट हमारा बेरुजगार जो लड़के आज कल के जो है आपको किसी को लोन नहीं देता हम सीधा चलते आपको एक एजाम पिल एक दस्तवेज हाथ लगा हमको एक दस्तवेज आपको सीधा हम अपने यूटूब के माध्यम से आपको हम दिखाते हैं आप सीधा के अमिलमेन आप कोशिस करें इसको दिखाने के लिए आपको आज ही की घटना है आपको प्यक्ति आपको जो इन्फॉर्मेंट है इसमें वो बिचारे एक नव वक जो अपने परधान मंत्री जी के आपको जो भासन या भारत सरकार के स्कीम या बिहार सरकार स्कीम में या कि जामपिल के तोर पर आपको इस नईयोक ने में नईयोक ने आपको इद्योक विभाग में अप्लाई किया और नईयोक आपने जा करके अपने तरफ से आपको आवागाम ना सोच सकते हैं आपको इद्योक विभाग से पीडित होकर इंटर्वियों वेकाईदा वो लड़का पास किया और पास करने के बाद यह आपको इस्टेट बैक जो साखा परबंदा अंजनी यानि परसा थाना में है वहां गए वहां जाने पर वहां के जो जो बैंक साखा बैंक परबंदा का छेतरी है इन दोजोंने एक ऐसा क्रिश्मा देखा है कि आप सुनके आप हमारा येट्यूब चैनल के माद ताजूम होंगे उनका सीधा करना था कि लोन उसी को वगा जब तक इसका जो सबसीडरी याने 25 लाग का इस नईवा का जो पारित हुआ था उनका 6 लाग 7 लाग पर नियत खराब हो गई उसके बाद उनने कई बार लड़कों को परसान करते रहे और यहां तक कि इनके घर पे गया, उन्होंने फोटिगराफ लिया और उनके आपको इस लड़के के मदद में कई लोग वहां बैंक में गया, लेकिन उस बैंक प्रबंदक ने जो आना कुनी किया, यानि उन्होंने कोई बात नहीं माना लास्ट में सुत्रों से पता चला कि जैसे पड़िवाद के नुशार उस लड़के ने जा करके इस आवस्था में जो बिलकुल गरीब लड़का वो जाके अपने गहर जाके घर में जाकरके अपकी मां के गहना उना बेच करके उनका एक लाख रिपै के उनको इंतियाम भी कराए गया और उसके बाद जब काम नहीं हुआ तो लड़का दोर तरवरते परसान हुआ तो पदा चला कि लड़का आत्म हत्या करने पर उतार हुआ तो इस बीच में किसी के कई लोगों के विधिक अंशार उनको समझाएगा तो नवियों कि आज अपना सीध हमको यह आपको हमको नय मिलेगा और उन्होंने सीधा आपको जो सही बातों का उन्होंने जो तथियों को ने परिवाद पत्र दार किया और हमको अनरवल कोल्ट ने इमेडियेट आपको इनके परिवाद पत्र पर सीधा संग्यान ले करके उसको ट्रांसपर करते हुए आप को दंडा दिकारी प्रत्म स्रेणी कि आपको उनको हंडोबर किया गया ताकि यह क्या गवाही जो विधिय के तरफ पूरी हो यानि का आप देख सकते हैं कि आपको इस अब इस नयोक ने हिम्मत करके कम से कम जो आपको इस तरह जो बेलजगारी हालत में भी मुकदमा उन्हों दर्श किया ऐसे कई दर स्थांत मिलेंगे आपके कितने लड़के गुमरा हो रहे उस पर किसी ना ते नहताओं के चिंता है ना किसी के चिंता है लेकिन हम अवेर करते हैं लोग के स्मार्ट चैनल के मादम से प्लेज अगर उद्योग विभाग अगर आप सुनते हूँ हमार इस चैनल के मादम से प्लेज आप जितने आपका प्रेटिशन जो भी लगोई दोग जो भी आगर कोई आवजन करता प्लेज उनका बिदी करनुसार अगर डारे में है तो उनका प्लेज आप लोग जाएं बैंक से मिले ने तो बैंक वाले बेगर घूस लिए आपको अन हैं नवी वक हैं यह गुम्रा नहों गलत ट्रैक बना जाएं लोके इसमार चैनल हम बच्छों के साथ में हैं उमीद करते हैं कि आप आगे से ऐसा बैंक से शिकायद नहीं मिलनी चाहिए अगर दायरे माते हैं तो उनको लोन दे इनी सब्दों के साथ फिर हम आगे मिलते रह करता हैं